कर्नाटक की 224 सीटों पर वोटिंग पूरी हुई, 66 परसेंट वोट पड़े। अब इंतजार रिजल्ट का। वोटिंग के तुरंत बाद कई एजेंसियों ने अपने एग्जिट पोल्स जारी किए। इन एग्जिट पोल्स को देखें तो कर्नाटक में त्रिशंकु विधानसभा का अनुमान दिख रहा है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव को लेकर C Voter, Lokniti C S D S, Axis My India और टुडे चाणक्य ने अपना exitpoll जारी किया। इन महापोल के अनुमानों से काफ़ी हद तक साफ होता है कि राज्य में bjp और congress के बीच कांटे की टक्कर हुई, लेकिन दोनों में से कोई भी दल बहुमत का जादुई आंकड़ा पार नहीं कर पाएगा। वहीं राज्य की तीसरी प्रमुख पार्टी jds यहाँ किंग मेकर की भूमिका निभा सकती है। कर्नाटक का अगर सियासी इतिहास देखें तो यहाँ वर्ष 1985 के विधानसभा चुनाव के बाद कोई भी सत्ताधारी दल लगातार दूसरी बार जनसमर्थन हासिल नहीं कर सका है। हालांकि सत्तारूढ़ bjp पिछले 38 सालों से चले आ रहे रिवाज को तोड़ने की उम्मीद है, तो वहीं congress जहां सत्ता विरोधी लहर और अपने चुनावी वादों के दम पर भारी जनसमर्थन के साथ पूर्ण बहुमत हासिल करने का दावा कर रही है। अब किसके दावे में कितना दम, यह 13 मई को वोटों की गिनती के साथ ही साफ हो पाएगा। 2018 में हुए चुनाव में 72% मतदान दर्ज किया गया था, जिसमें भारतीय जनता पार्टी सबसे अधिक 104 सीटें जीती और उसके बाद congress का स्थान रहा था। exitpoll पर नजर डालें तो जी न्यूज़ और मैट्रिक्स के exitpoll में congress को 103 से 118 सीटें मिलने का अनुमान लगाया गया है। भारतीय जनता पार्टी को उनासी से चौरानवे सीटें मिलने का अनुमान है तथा जनता दल सेक्युलर को 25 से 33 सीटें मिल सकती है। टीवी नाइन और पोलस्ट्रेट के exitpoll में कहा गया है कि congress को 99 से 109 सीटें मिल सकती है, जबकि भाजपा को 88 या 98 सीटें मिलने का अनुमान जताया गया है। इसके अलावा jds को 21 से 26 सीटें मिलने का अनुमान जताया गया है। एबीपी न्यूज़ और सी वोटर के exitpoll में congress को 100 से 112 सीटें तथा भाजपा को तिरासी पिचानवे और jds को 21 से 29 सीटें हासिल हो सकती है। exitpoll के मुताबिक मध्य कर्नाटक इलाके में congress को 23 सीटों में से 12 सीटें जा सकती है, वहीं भाजपा को 10 सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं jds को इस इलाके में एक सीट मिल सकती है। कर्नाटक के करावल तटीय इलाके में भाजपा को बम्पर फायदा होने की उम्मीद है। भाजपा को यहाँ 19 में से 16 सीटें मिलने की उम्मीद है तो congress के खाते में 3 सीटें जा सकती है। jds को इस इलाके में एक भी सीट मिलती नजर नहीं आ रही है। बेंगलुरु में 28 सीटों में से congress के खाते में 17 सीटें जा सकती है, वहीं भाजपा को 10 सीटें मिलने का अनुमान है। jds की बात करें तो उसे इस इलाके में एक सीट मिलने के आसार है। exitpoll को लेकर कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई से बात करने पर उन्होंने कहा, exitpoll के आंकड़े exitpoll होते हैं, यह सौ फीसदी सही नहीं हो सकते। हम पूर्ण बहुमत हासिल करने जा रहे हैं और सरकार बनाने जा रहे हैं। मुझे लगता है कि हमें 13 मई तक इंतजार करना चाहिए।
वहीं दूसरी ओर कर्नाटक में bjp के वरिष्ठ नेता और पूर्व सीएम बी एस येदियुरप्पा ने कहा, मुझे सौ फीसदी आत्मविश्वास है कि हम स्पष्ट बहुमत के साथ सरकार बनाने जा रहे हैं। त्रिशंकु विधानसभा या गठबंधन सरकार का कोई सवाल ही नहीं है, लेकिन अंतिम फैसला राष्ट्रीय नेतृत्व लेगा। हमें 115 से 117 सीटें मिलने वाली है, इसलिए अभी jds के साथ जुड़ने का सवाल ही नहीं उठता। इंतजार करते हैं और देखते हैं। वहीं कांग्रेस नेता आलोक शर्मा ने कहा, पूरी तरह से हमें उम्मीद है कि जो आंकड़े जिस तरह से आ रहे हैं, हमारी स्पष्ट बहुमत के साथ सरकार बनने जा रही है। कांग्रेस नेता वीरप्पा मोइली ने भी कर्नाटक में कांग्रेस की सत्ता आने की बात कही है। उन्होंने कहा, राजनीति में मेरे 55 वर्षों के अनुभव के अनुसार कांग्रेस पार्टी को आसानी से बहुमत मिलना चाहिए। कर्नाटक में कांग्रेस ही सरकार बनाएगी। वोटिंग खत्म होने के बाद कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने जनता और पार्टी कार्यकर्ताओं के प्रति आभार जताया। उन्होंने कहा, मैं अच्छी तरह से चलने वाले गरिमापूर्ण और जन सरोकारों के लिए ठोस अभियान के लिए बब्बर शेर कार्यकर्ताओं और कांग्रेस के नेताओं को धन्यवाद देना चाहता हूं। प्रगतिशील भविष्य के लिए बड़ी संख्या में मतदान करने के लिए कर्नाटक के लोगों को उन्होंने धन्यवाद भी दिए। पोल्स ऑफ पोल्स के मुताबिक भाजपा को 98 और कांग्रेस को 99 सीटें मिलने की उम्मीद है। वहीं jds को 24 और अन्य को 3 सीट मिलने का अनुमान है। इससे सीधे-सीधे स्पष्ट नजर आ रहा है कि किसी को भी बहुमत नहीं मिलने वाला है और jds के बिना कोई भी सरकार स्थापन नहीं कर सकता। लेकिन यह सब exitpoll के अंदाज है। 13 मई को जब नतीजे आएंगे तो असली चित्र सामने आ जाएगा। तब तक सभी पार्टियों को अपने-अपने दम पे सत्ता बनाने की कवायद शुरू कर देनी चाहिए।